हेलो गाइज गाइज अगर आप अपनी वेबसाइट का Organic traffic इंप्रूव करना चाहते हो बिना किसी कंटेंट को लिखे, तो आज मैं आप लोगों को एक ऐसी प्रो टिप बताऊंगा जो टिप बहुत से ब्लॉगर्स को नहीं पता है। और अगर आप ये टिप जान लेते हो तो आप बिना कंटेंट लिखे, ठीक है, जितने आपने कंटेंट अभी तक आपने साइट पे पब्लिश करे हैं उन्हीं को इम्प्रूव करके अपनी साइट का Organic traffic बढ़ा सकते हो। ये जो प्रो टिप है, ये टिप बहुत लोगों को नहीं पता है और ये टिप आज भी काम करती है। और काम क्या मतलब, ये टिप कोई इस तरीके से समझ लो ब्लैक हैट नहीं है, बल्कि एक बहुत ही अच्छी टिप है जो कि हर कोई फोकस नहीं करता है। खासकर बिगनर ब्लॉगर जो न्यू न्यू आते हैं ब्लॉगिंग में, वो लोग तो बिल्कुल नहीं करते हैं। हम लोग जनरली क्या करते हैं, हम लोग जब भी कोई आर्टिकल लिखते हैं तो हम लोग केवल एक कीवर्ड को टारगेट करके उसी को अपना मेन टारगेट कीवर्ड मान के आर्टिकल लिखते हैं और कोशिश करते हैं कि मेरा आर्टिकल बस उसी पे रैंक हो। लेकिन इस कीवर्ड पे रैंक होने के अलावा और भी ऐसे कीवर्ड हैं जिन पे आप रैंक कर सकते हो और वहां से आपको जितना अच्छा traffic मिलेगा उतना आपको अपने मेन कीवर्ड से नहीं मिलेगा। ओके, तो ये सभी चीज़ें आपको जानने के लिए कुछ नहीं करना है, बस थोड़ी देर हमारी जो वीडियो है इसे बस देखना है, ठीक है। लेकिन उससे पहले जब मैं अपनी टिप बताऊं, आप लोग क्या करो, चैनल को सब्सक्राइब करो, क्योंकि बहुत लोग चैनल को सब्सक्राइब नहीं करते हैं। इससे होता क्या है कि मेरा मोटिवेशन डाउन हो जाता है, वीडियो नहीं बनाने का मन करता है, इसलिए चैनल को सब्सक्राइब करो, ठीक है। सब्सक्राइब करो बिल्कुल दिल खोल के। आप लोगों का सपोर्ट बहुत मतलब ज़्यादा ज़रूरी है मेरे चैनल की ग्रोथ के लिए। सो चैनल को सब्सक्राइब करो, रेड बटन पे क्लिक करो, बेल आइकन पे प्रेस करो, तुरंत करो, अभी तुरंत कर लो, क्योंकि वीडियो जो आपको मैं बताने जा रहा हूँ टिप, वो टिप आप लोगों को बहुत ज़्यादा पसंद आएगी। ओके, तो तुरंत कर लो और जानो ये जो टिप मैं बताने जा रहा हूँ उसको। तो जनरली देखो, हम लोग कोई भी एक कीवर्ड को लेकर के उस पर आर्टिकल लिखते हैं, ठीक है। अब जैसे कि ये बंगला वर्ड एक कीवर्ड है। अब जैसे कि मान लो हम लोग सॉफ्टवेयर पे आर्टिकल लिख रहे हैं, तो हम लोग अपने इस बंगला वर्ड कीवर्ड को अपना मेन टारगेटेड कीवर्ड मान लेंगे और इसको टारगेट करके एक आर्टिकल लिख देंगे, ठीक है। और बाई चांस मान लो हम इस कीवर्ड पे रैंक कर गए, रैंक कर गए, ठीक है, तो हमें इतना traffic मिल जाएगा। लेकिन एक बिगनर ब्लॉगर जिसकी वेबसाइट की अथॉरिटी बिल्कुल जीरो है, ठीक है, वो यहाँ पर कभी रैंक नहीं कर पाएगा। क्योंकि अगर मैं इसका स्टैट दिखाऊं, इसके गूगल के टॉप टेन ब्लॉग्स की पूरी स्टैट दिखाऊं, तो यहाँ पर आप देख सकते हो कितने हाई DAPA की वेबसाइट्स रैंक हैं, और उससे ज़्यादा तो यहाँ पर बैकलिंक का खेल है। यहाँ पर देखो कितने लोगों ने कितनी बैकलिंक बनाई है, ठीक है, आप देख सकते हो कितने डोमेन से बैकलिंक ली गई है, तब जाकर लोग इस कीवर्ड पे रैंक कर रहे हैं और यहाँ से traffic गेन कर रहे हैं, ठीक है। अब खेल शुरू होता है यहाँ पर। आपने देखा कि आपका मेन कीवर्ड पे कितना ज़्यादा कंपटीशन है और आप केवल उसी पे टारगेट कर रहे हो अपने मेन कीवर्ड पे।
अगर इस पर आप रैंक कर गए तो चलो traffic मिल जाएगा, ठीक है। लेकिन अगर आप रैंक नहीं कर पाए तो आप लोगों का कंटेंट तो बेकार हुआ ना, आपकी जो मेहनत थी कंटेंट के पीछे, ठीक है, आपने जिस कीवर्ड को अपना टारगेट कीवर्ड माना था उस पर आप रैंक नहीं कर पाए आने वाले तीन मंथ के अंदर भी, तो आपका पूरी मेहनत बर्बाद हो गई। लेकिन यहाँ पर खेल अब शुरू हुआ है। हम लोग केवल उस कीवर्ड को टारगेट करते हैं जिस कीवर्ड को हमने मेन माना है। लेकिन अगर मैं दूसरे ब्लॉग्स को देखूं, यहाँ पर देखो ये जो टॉप टेन ब्लॉग्स हैं, इन ब्लॉग्स को अगर मैं देखूं तो ये सभी ब्लॉग्स यहाँ पर देखो कोई एक कीवर्ड पे रैंक है नहीं, सभी कोई 160, कोई 424, कोई दो सौ छाछठ, ठीक है, कोई एक सौ वन सेवेंटी सिक्स, कोई 155, कोई 171, मतलब सब 100 प्लस कीवर्ड पे रैंक कर रहे हैं। और सभी ब्लॉग्स का अगर traffic देखूं तो ये जो नंबर वन वाला traffic है, ठीक है, इसका ब्लॉग का, ये है 3000 के ऊपर। इसके नीचे ये मेरा ब्लॉग है, इसका जो traffic है three hundred eight, three thousand eight hundred plus है। इसके नीचे वाला ब्लॉग है वो देखो सबसे ज़्यादा गेन कर रहा है, थर्ड नंबर पे है अपने टारगेटेड कीवर्ड पे, लेकिन इसी कंटेंट को लिख करके वो 5000 प्लस traffic ला रहा है। अब 5000 प्लस traffic क्यों ला रहा है वो मैं आप लोगों को बताता हूँ, और वो टिप मैं बताता हूँ कि कैसे ये traffic इतना ला रहा है। तो इसके कीवर्ड को आप देख सकते हो, ये टोटल दो सौ छाछठ कीवर्ड पे रैंक कर रहा है, ठीक है। अगर मैं इसके कीवर्ड को यहाँ पर ओपन करूँ तो आप एक चीज़ देखना, ये जो आर्टिकल है, ठीक है, ये बंदा अपने मेन कीवर्ड पे तो रैंक कर रहा है, ठीक है, थर्ड नंबर पे, लेकिन ये देखो ये बंदा इस कीवर्ड के अल्टरनेटिव कीवर्ड, ठीक है, जिस कीवर्ड पे एक न्यू ब्लॉगर कभी ध्यान नहीं देता है, उस कीवर्ड पे रैंक करके कितना traffic ला रहा है। मतलब देखो Bangla word download, Bangla word free download, Bangla word, Bangla word, ठीक है, 1.9 डाउनलोड, ठीक है, फ्री वर्जन, इस कीवर्ड को किसी कभी किसी ने सोचा नहीं होगा, ठीक है, कोई इसको टाइप नहीं करना चाहेगा। क्यों? क्योंकि लोग कहेंगे कि इस कीवर्ड पे हमें traffic नहीं मिलेगा, कोई इस कीवर्ड को सर्च नहीं करता। लेकिन ये बंदा उस कीवर्ड पे भी देखो सेकंड नंबर पे रैंक करके चार सौ इक्यानवे का traffic ला रहा है। Bangla word software first number पे रैंक करके एक सौ एक सौ छाछठ का ला रहा है। Bangla word software free download for PC first number पे रैंक करके एक सौ बावन का ला रहा है। आप देख सकते हो, अगर मैं यहाँ पर traffic देखो, ये traffic है, आप देखो यहाँ पर जितने भी कीवर्ड है, आपने कभी कीवर्ड सोचे नहीं होंगे। ये देखो long tail keyword, Bangla word software free download for Windows seven thirty two bit, ठीक है, ये सब वेरिएंट होते हैं। Bangla word dot X E वो सॉरी ई एक्स सी, इस कीवर्ड पे थर्ड नंबर पे रैंक है पचपन का, वो पंद्रह का traffic ला रहा है। मतलब यहाँ कहने का ये है कि केवल अगर हम अपने मेन कीवर्ड को टारगेट करेंगे, यहाँ देखो इसको थर्ड नंबर पे रैंक करके ये बंदा मेन कीवर्ड पे traffic ला रहा है 690 का, लेकिन इससे ज़्यादा इसको traffic मिल रहा है अपने अल्टरनेटिव कीवर्ड पे, जो कि है Bangla word download, Bangla word free download, ठीक है। तो बांग्ला वर्ड फ्री डाउनलोड और बांग्ला वर्ड डाउनलोड जैसे कीवर्ड पे इसको इतना traffic मिल रहा है। तो हम लोगों को क्या करना है, एज अ बिगनर ब्लॉगर हम लोग जो भी आर्टिकल अभी तक पब्लिश कर चुके हैं उस पब्लिश आर्टिकल को पहले तो हम सर्च करेंगे, ठीक है, उसके मेन कीवर्ड को हम लोग सर्च करेंगे एचरेफ पे, और वहाँ पर देखेंगे कि कौन से ब्लॉग्स सबसे ज़्यादा traffic गेन कर रहे हैं और उनके कीवर्ड्स को ऐसे ही ओपन कर लेंगे। उसके बाद हम वो कीवर्ड्स को सेलेक्ट करेंगे जो कीवर्ड्स पे की मतलब जो केडी है वो कम है, traffic इंटेंट बहुत ज़्यादा है और उस पर सीपीसी अच्छा है। उन कीवर्ड्स को क्या करेंगे, अपने आर्टिकल में पेस्ट कर देंगे। इसका आर्टिकल मैं आपको एज अ गाइड के लिए ले रहा हूँ। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, जो भी कीवर्ड है, ये बंदा तो ऑलरेडी रैंक है, मान लो अगर आप एक बिगनर ब्लॉगर हैं तो आप क्या करो, जितने भी कीवर्ड्स हैं इनमें से बहुत से ऐसे कीवर्ड है जिसको आप सोच नहीं सकते। अब देखो Bangla word 1.9 software free download for Windows 7, इस कीवर्ड पे 4 की केडी है, फोर्थ नंबर पे 37 का traffic है, ठीक है। इस कीवर्ड पे शायद मैं नंबर 1 पे होऊंगा, लेकिन चलो मैं अभी दिखाऊंगा नहीं। लेकिन हम लोग क्या करेंगे, उन कीवर्ड्स को टारगेट कर लेंगे यहाँ से जो कीवर्ड्स पे हम रैंक कर सकते हैं जिनकी केडी कम है। अब जैसे ये कीवर्ड बांग्ला वर्ड, ठीक है, बांग्ला वर्ड वर्जन 1.9.0, इस कीवर्ड पे देखो हम क्या करेंगे, इस कीवर्ड को ईजिली अपने आर्टिकल में कहीं भी पेस्ट कर देंगे या फिर इसके ऊपर एक कैटेगरी बनाकर एक आर्टिकल या फिर कुछ पैरे लिख देंगे और उसको दोबारा सबमिट कर देंगे सर्च कंसोल पे। देन उसके कुछ ही दिन बाद देखना आपका भी जो आर्टिकल है वो आपके अल्टरनेटिव कीवर्ड पे रैंक करने लगेगा। और आप मानो या ना मानो, आपके मेन कीवर्ड से ज़्यादा आपको आपके अल्टरनेटिव कीवर्ड traffic देंगे और यही traffic आपका organic traffic इंप्रूव करेगा और आपकी साइट को traffic दिलाएगा। तो ये प्रो टिप थी जो कि आज के टाइम पे लोग जो बिगनर ब्लॉगर हैं वो कभी यूज़ नहीं करते हैं, लेकिन अगर आप इस चीज़ को ध्यान से करो तो हो सकता है कि आप अपने traffic को इंक्रीज़ कर सकते हो। ओके, तो फिर इतना ही है आज के लिए, मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, और चैनल को सब्सक्राइब करना, और भी न्यू न्यू कंटेंट आपके लिए लेकर आने वाला हूँ।